Hey guys, welcome back to BlackGown's YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे कि पुलिस विदाउट Warrant किसी भी पर्सन को किस किस कंडीशन पर अरेस्ट कर सकती है। तो आज हम पढ़ेंगे section 41 of CrPC को। So come let's begin. Section 41 को डिस्कस करने से पहले आइए कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को जानते हैं जो हेल्प करेंगे हमें इस सेक्शन को ईजिली समझने में। पहले समझते हैं कि Warrant क्या होता है। तो Warrant एक ऑर्डर है जो डायरेक्ट करता है सर्टेन पर्सन को to arrest the accused and to produce him before the court. अब जो Warrant है वो मजिस्ट्रेट के द्वारा इशू किया जाता है, इस बात को ध्यान में रखते हुए कि वेदर जो ऑफेंस है वो कॉग्निजेबल है या फिर नॉन कॉग्निजेबल इन नेचर है। यानी कि ये ज़रूरी नहीं है कि Warrant केवल पुलिस को ही एड्रेस किया जाए, Magistrate can address the warrant to any person. अब आप सोच रहे होंगे कि कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या होते हैं, तो चलिए इस डाउट को भी दूर कर लेते हैं। कॉग्निजेबल ऑफेंस वैसे ऑफेंस होते हैं जिसमें कि पुलिस विदाउट Warrant किसी भी पर्सन को अरेस्ट कर सकती है और without the permission of court start कर सकती है इन्वेस्टिगेशन। वेयर एज जो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होते हैं उसमें पुलिस बिना कोर्ट के परमिशन के किसी भी पर्सन को अरेस्ट नहीं कर सकती है। कॉग्निजेबल ऑफेंस जो होता है वो जनरली हीनियस या फिर सीरियस इन नेचर होता है, जैसे कि murder, rape, dowry death etcetera. और एफआईआर सिर्फ कॉग्निजेबल ऑफेंस या फिर क्राइम के केस में ही रजिस्टर किया जा सकता है। Non cognizable offence whereas less serious in nature होते हैं, जैसे कि फॉर्जरी, चीटिंग, डिफेमेशन एक्सेट्रा। अब देखते हैं कि आखिर क्यों पुलिस को विदाउट Warrant किसी भी पर्सन को अरेस्ट करना पड़ता है। तो कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं जहाँ पे इमीडिएट अरेस्ट करना ज़रूरी होता है ताकि जो अक्यूज्ड है, जिसने कि सीरियस क्राइम किया है, वो फ़रार ना हो जाए। तो इस कंडीशन में पुलिस के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो मजिस्ट्रेट को अप्रोच करे और उनसे arrest warrant ऑब्टेन करे। तो इन कंडीशंस में पुलिस बिना arrest warrant के भी किसी पर्सन को अरेस्ट कर सकता है। तो जो section 41 है CrPC का, वो सारे कंडीशंस बताता है जब एक पुलिस ऑफिसर बिना Warrant किसी भी पर्सन को अरेस्ट कर सकता है। तो दोस्तों चलिए अब section 41 ऑफ CrPC को डिस्कस करते हैं। Section 41 sub clause 1 of CrPC बोलता है कि पुलिस ऑफिसर किसी भी पर्सन को अरेस्ट कर सकता है without an order from magistrate. A जब किसी पर्सन ने पुलिस ऑफिसर के प्रेजेंस में कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस किया हो।
तो चलिए एक एग्जांपल से समझते हैं। तो let us suppose कि ए ने बी को एक बड़ा सा पत्थर फेंक के मारा, जिससे कि बी की ऑन द स्पॉट डेथ हो गई। जब ए ने ये ऑफेंस कमिट किया था उस टाइम पे एक पुलिस ऑफिसर वहाँ पर प्रेजेंट था। यहाँ पर ए ने मर्डर कमिट किया है जो कि एक कॉग्निजेबल ऑफेंस है। तो इस कंडीशन में ए को पुलिस विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकता है। अब क्लॉज बी क्या बोलता है? क्लॉज बी बोलता है कि अगर किसी पर्सन के अगेंस्ट कोई रीजनेबल कंप्लेन कराया गया हो या फिर कोई विश्वसनीय इंफॉर्मेशन मिला हो उस पर्सन के अगेंस्ट, या फिर कोई रीजनेबल संदेह या फिर सस्पिशन हो पुलिस को कि उस पर्सन ने कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट किया है जिसकी पनिशमेंट लेस देन सेवन इयर्स ना हो या फिर एक्सटेंड करे सेवन इयर्स तक फ़ाइन के साथ या फिर फ़ाइन के बिना, तो पुलिस उस पर्सन को अरेस्ट कर सकता है अगर ये फॉलोइंग कंडीशंस जो हैं वो फुलफ़िल होते हों तो। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे फॉलोइंग कंडीशंस हैं जो कि फुलफ़िल होने चाहिए जब पुलिस किसी भी पर्सन को अरेस्ट कर सकता हो क्लॉज बी के तहत। अब फर्स्ट कंडीशन ये है कि पुलिस को रीज़न टू बिलीव है on the basis of information या फिर कंप्लेंट या फिर सस्पिशन कि उस पर्सन ने वो सेड ऑफेंस किया है। अब सेकंड कंडीशन ये बोलता है कि अगर पुलिस ऑफिसर जो है वो सेटिस्फाइड है कि उस पर्सन को अरेस्ट करने की ज़रूरत है ताकि उस पर्सन को फर्दर क्राइम करने से प्रिवेंट किया जा सके। मान लीजिए एक एग्जांपल से समझते हैं कि एक पर्सन जो है वो हैबिचुअल ऑफेंडर है, वो हमेशा कोई ना कोई ऑफेंस करता रहता है, तो पुलिस को इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिली तो पुलिस को लग रहा लगता है कि अगर इसे अरेस्ट नहीं किया जाए तो ये फर्दर फ्यूचर में भी सेम ऑफेंस को रिपीट करेगा, इसीलिए पुलिस उसे फ़ौरन अरेस्ट कर लेगी। सेकंड कंडीशन है कि प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन के लिए, यानी पुलिस को ऐसा लगता है कि अगर उस पर्सन को अरेस्ट नहीं किया जाए तो ये इन्वेस्टिगेशन में सपोर्ट नहीं करेगा पुलिस को, या हो सकता है ये भाग जाए, तो इस कंडीशन में भी पुलिस उस पर्सन को अरेस्ट कर लेगी। थर्ड रीज़न जो है वो बोलता है कि पुलिस को ऐसा लगता है कि उसे अरेस्ट नहीं किया जाए तो हो सकता है कि जो एविडेंस है उसके साथ वो छेड़खानी करे, यानी हो सकता है कि किसी एविडेंस को वो डिस्ट्रॉय कर दे। जैसे मान लीजिए कि किसी पर्सन ने कोई साइबर क्राइम किया है तो हो सकता है कि पुलिस को इन्फॉर्मेशन मिली उस पर्सन के बारे में और पुलिस ने उसे अरेस्ट नहीं किया। हो सकता है कि जो उसने किया था, जिस डिस्क के थ्रू उसने वो क्राइम किया था या फिर जिसमें इंफॉर्मेशन सेव थी, वो उसे डिस्ट्रॉय कर दे ताकि पुलिस को पता ही ना चले कि कैसे वो क्राइम कमिट हुआ, तो इसलिए उसको अरेस्ट करना ज़रूरी है।
फिर फोर्थ फोर्थ रीज़न ये है कि पुलिस को ऐसा लगता है कि अगर उस पर्सन को अरेस्ट नहीं किया जाए तो हो सकता है कि कोई विटनेस है या फिर किसी पर्सन को कुछ इन्फॉर्मेशन पता है, वो उसे दबाव डाले कि वो ये सारे इन्फॉर्मेशन पुलिस से ना शेयर करे। मान लीजिए कि कोई एक हाई प्रोफाइल क्रिमिनल है और उसने किसी एक गरीब के सामने क्राइम किया और वो आई विटनेस है, तो हो सकता है कि पुलिस उस पर्सन को अगर अरेस्ट ना करे तो वो पर्सन उस गरीब को कंपेल करे कि तुम मेरे खिलाफ अगर विटनेस दोगे या एविडेंस दोगे कोर्ट में जाके तो मैं तुम्हारे परिवार को मार दूंगा या कोई भी ऐसी बात कहता है, तो इसलिए उस पर्सन को अरेस्ट करना ज़रूरी है। लास्ट रीज़न ये है कि अनलेस उस पर्सन को अरेस्ट ना कर लिया जाए, उसकी जो प्रेजेंस है कोर्ट में जब जब रिक्वायर्ड है उसे अश्योर्ड नहीं किया जा सकता। यानी कि पुलिस को लगता है कि अगर उसे अरेस्ट ना किया जाए तो हो सकता है कि जब जब कोर्ट में उसके प्रेजेंस की ज़रूरत है वो आए ही ना या फिर भाग जाए। जो भी रीज़न है अरेस्ट करने का, पुलिस को इन राइटिंग वो रीज़न स्टेट करना होगा। सेकेंडली, अगर पुलिस इन सारे कंडीशंस में उस पर्सन को अरेस्ट नहीं कर रही है तो भी पुलिस को इन राइटिंग लिखना होगा कि क्यों पुलिस उस पर्सन को अरेस्ट नहीं कर रही है या फिर क्या रीज़न है जिसके कारण पुलिस को लगता है कि उस पर्सन को अरेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब जो नेक्स्ट सब क्लॉज है वो बोलता है कि अगर पुलिस ऑफिसर को कोई क्रेडिबल इन्फॉर्मेशन मिला है किसी कॉग्निजेबल ऑफेंस के कमीशन से रिगार्डिंग जिसका जो पनिशमेंट है वो एक्सटेंड करता हो more than seven years fine के साथ या फिर बिना फ़ाइन के, या फिर जिसका जो पनिशमेंट है वो डेथ सेंटेंस हो और पुलिस के पास रीज़न टू बिलीव है या फिर पुलिस सेटिस्फाइड है जो इन्फॉर्मेशन पुलिस को मिली है उसके बेसिस पे कि उस पर्सन ने वो सेट ऑफेंस कमिट किया है, तो इस कंडीशन में भी पुलिस विदाउट Warrant उस पर्सन को अरेस्ट कर सकता है। तो let us suppose कि ए ने बी के साथ रेप कमिट किया और पुलिस को यह इन्फॉर्मेशन मिला कि ए ने रेप कमिट किया और पुलिस के पास रीज़न टू बिलीव भी है कि हाँ हो सकता है ए ने बी के साथ रेप कमिट किया होगा, तो इस कंडीशन में क्या है, पुलिस जो है वो बिना Warrant उस पर्सन को अरेस्ट कर सकता है इस क्लॉज के अंदर, क्योंकि इसकी जो पनिशमेंट है यानी ऑफेंस का जो पनिशमेंट है वो मोर देन सेवन ईयर्स है और हो सकता है कि ऑफ रेप की कंडीशन में डेथ सेंटेंस भी मिल जाए, तो इसीलिए इस क्लॉज के अंदर पुलिस उस पर्सन को अरेस्ट कर सकते हैं, यानी पुलिस ए को अरेस्ट कर सकता है विदाउट Warrant.
अब दूसरा सब क्लॉज ये बोलता है कि अगर किसी ऑफेंडर को प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर घोषित कर दिया गया हो, या तो इस कोर्ट के द्वारा या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, तो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर क्या होते हैं? तो प्रोक्लेम ऑफेंडर वो ऑफेंडर होते हैं जिनके अगेंस्ट कोर्ट ने Warrant इशू किया है, बट कोर्ट के पास ये रीज़न टू बिलीव है कि वो पर्सन जो है is blocking the execution of warrant. तो अगर ऐसा कोई पर्सन है जो Warrant से भाग रहा है या फिर स्किप कर रहा है अपने अरेस्ट को, तो अगर पुलिस को ऐसा पर्सन दिखता है जहाँ भी, तो पुलिस उसे अरेस्ट कर सकती है। नेक्स्ट सब क्लॉज ये बोलता है कि अगर पुलिस को लगता है कि कोई पर्सन के पोजीशन में जो सामान है वो स्टोलन प्रॉपर्टी है या फिर जो वो थिंक है उसके रेफरेंस में कोई क्राइम कमिट किया गया है, तो वैसे पर्सन को भी पुलिस अरेस्ट कर सकता है। नेक्स्ट क्लॉज ये बोल रहा है कि अगर कोई पर्सन पुलिस ऑफिसर को उसकी ड्यूटी पूरी नहीं करने दे रहा है या फिर उसकी ड्यूटी को एग्जीक्यूट करने में अगर कोई इंसान प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है या फिर अगर कोई पुलिस के लॉफुल कस्टडी में और वहाँ से भागने की कोशिश करता है, तो पुलिस वैसे पर्सन को भी अरेस्ट कर सकती है विदाउट Warrant. नेक्स्ट क्लॉज बोलता है कि अगर कोई पर्सन रीजनेबली सस्पेक्टेड है कि वो किसी भी एक आर्म फोर्स से भागा हुआ है, तो उसे भी पुलिस पकड़ सकती है। अब नेक्स्ट क्लॉज बोलता है कि अगर किसी पर्सन ने कोई क्राइम आउटसाइड इंडिया के कमिट किया है और अगर वो सेम क्राइम अगर इंडिया में कमिट करता तो वो पनिशेबल होता एज एन ऑफेंस, और वो जो पर्सन है वो under the law of extradition है और अदरवाइज़ वो लाइबल है इंडिया में कस्टडी के लिए, यानी उसकी जो कस्टडी है वो इंडिया के पास आनी चाहिए, तो पुलिस वैसे पर्सन को भी अरेस्ट कर सकती है। अब नेक्स्ट सब क्लॉज ये बोलता है कि अगर कोई पर्सन या कोई जो रिलीज्ड कन्विक्ट है अगर वो ब्रीच ऑफ रूल कर रहा है सेक्शन 356 सब क्लॉज 5 का, तो भी पुलिस उसे विदाउट Warrant अरेस्ट कर सकती है। सेक्शन 356 का सब क्लॉज 5 बोलता है कि जो भी रिलीज कन्विक्ट है अगर उसके रेसिडेंशियल एड्रेस में चेंज आ रहा है तो उसे नोटिफाई करना पड़ेगा। तो अगर कोई रिलीज कन्विक्ट ये चीज़ नहीं करता है या फिर ब्रिच करता है इस रूल का, तो पुलिस उसे दोबारा से कर, पकड़ सकती है। अब section 41 सब क्लॉज 1 का लास्ट कंडीशन बोलता है कि अगर किसी पर्स पुलिस ऑफिसर को किसी पर्सन को अरेस्ट करने का रिक्विजिशन मिलता है ओरल या तो रिटन किसी दूसरे पुलिस ऑफिसर से प्रोवाइडेड कि वो जो रिक्विजिशन है उसमें उस पर्सन का नाम जिसे अरेस्ट करना है, उसने क्या ऑफेंस किया है, ये सारी चीज़ें दी हुई है। और अगर उस पुलिस ऑफिसर को लगता है कि जिस पर्सन, जिस पुलिस ऑफिसर ने ये रिक्विजिशन दिया है वो लॉफुली उस पर्सन को अरेस्ट कर सकता था विदाउट Warrant, तो फिर वो पुलिस ऑफिसर जिसे रिक्वेस्ट किया गया है उस पर्सन को अरेस्ट करने के लिए, वो भी उसे विदाउट Warrant अरेस्ट कर सकता है। Section 41 का सब क्लॉज 2 ये बोलता है कि subject to the provision of section 42, यानी 42 के सेक्शन, सेक्शन 42 को छोड़ के अगर किसी भी पर्सन ने कोई नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया है या फिर कोई इंफॉर्मेशन पुलिस को मिली है कि किसी पर्सन ने कोई नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया है, तो उसे अरेस्ट नहीं किया जाएगा बिना मजिस्ट्रेट के Warrant के। Thank you. I hope you all enjoyed the video. Please like, share and subscribe to our YouTube channel.